नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे sky blue digital on off timer के बारे में। जैसे कि आप देख सकते हो, इसमें यहाँ पे एक आउटपुट का प्लग है। इसमें आप अपनी कोई भी एप्लीकेशन का प्लग लगा सकते हो। यहाँ पे से मेंस 220 वोल्ट की आउटपुट निकलेगी। और इसमें यहाँ पे दो पुश बटन दिए गए हैं। इससे आप मोड्स चेंज कर सकते हो। इसकी ये वायर है, इसको आपको मेंस प्लग में लगाना है। तो चलिए हम इसको लगा के देख लेते हैं। वायर को दोस्तों हम लोगों ने मेंस के प्लग में लगा दिया है। टाइमर ऑन हो चुका है और जैसे कि आप देख सकते हो, इसमें छः एलईडी बल्ब्स हैं। ये वाले जो तीन एलईडी बल्ब्स हैं, ये ऑफ़ टाइमर के लिए हैं और ये वाले जो तीन एलईडी बल्ब्स हैं, ये ऑन टाइमर के लिए हैं। अब पुश बटन प्रेस करके ऑन और ऑफ़ टाइमर का मोड चेंज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल हमने प्रेस किया अभी पुश बटन ऑन टाइमर का, तो ये मोड चेंज हो गया और वन मिनट से फाइव मिनट, अभी फाइव मिनट से टेन मिनट हो गया। और ऐसे ही ऑफ़ टाइमर का फाइव मिनट से टेन मिनट, वन मिनट। तो अभी टेन मिनट्स ऑन और वन मिनट ऑफ़ का मतलब क्या है, ये जो आपकी आउटपुट है इसको ये टाइमर दस मिनट के लिए ऑन रखेगा, उसके बाद एक मिनट के लिए ऑफ़ रखेगा। अभी हम लोगों ने एक मिनट से पाँच मिनट कर दिया आउटपुट इसका, तो अभी दस मिनट ऑन रखेगा और अभी पाँच मिनट के लिए ऑफ़ रखेगा। ऐसे ही आप इन तीनों मोड्स में से सिलेक्ट कर सकते हो।
तो दोस्तों, इस टाइमर में हमें देखने को मिल जाता है एक memory function. That is basically जब आपने टाइमर को ऑफ़ किया, लेट्स से आपका काम हो चुका था आज का, आपने टाइमर को ऑफ़ कर दिया, तो नेक्स्ट डे जब आप टाइमर को ऑन करोगे तो जो सेटिंग्स आपने पहले की हुई थी वो सारी सेव ही रहेंगी, वो नेक्स्ट टाइम आपको दोबारा देखने को मिल जाएँगी सेम सेटिंग्स। नेक्स्ट है टॉगल बटन। लेट्स से आपका टाइमर अभी ऑन स्टेट में है तो आपने एक मोड चेंज किया, लेट्स से एक मिनट से पाँच मिनट का मोड चेंज कर लिया आपने, तो वो टाइमर अगर ऑफ स्टेट में था तो ऑन हो जाएगा और ऑन स्टेट में था तो ऑफ हो जाएगा।
टाइमर के दोस्तों बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं। One of the main applications आजकल गर्मियों में इस टाइमर का क्या है कि इसमें फॉगिंग सिस्टम्स के एप्लीकेशन में ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। फॉगिंग सिस्टम्स या फिर misting systems जो cow sheds या फिर dairy farms में लगते हैं, उनके प्लग आप डायरेक्टली मेन सप्लाई में यहाँ पे लगा सकते हो। और यहाँ पे लगाने के बाद ये जो टाइमर है ऑन ऑफ करता रहता है पूरे के पूरे misting सिस्टम को, जिससे कि आपके dairy farm में कीचड़ नहीं होता है। वो थोड़ी थोड़ी देर बाद, थोड़े थोड़े इंटरवल्स के बाद थोड़ी थोड़ी मिस्टिंग बनाता रहता है और टेम्परेचर कंट्रोल में रखता है। दोस्तों ये टाइमर आपका डेढ़ एच पी तक की मोटर चला सकता है। डेढ़ एच पी की मोटर अराउंड हज़ार वाट लोड हो जाता है। तो ये वायर जो है ये हज़ार वाट तक का लोड या फिर ऐसे कहें साढ़े चार या चार एम्पेयर तक का करंट ईजिली ले सकती है। और ये प्लग भी दोस्तों चार एम्पेयर तक का लोड ले सकता है। तो ये काफ़ी रिलायबल सिस्टम है दोस्तों। और ये टाइमर जो है इसकी बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लाइफ है। इसमें ख़राब होने वाले कंपोनेंट्स बहुत ही कम है, सिर्फ एक ही मूविंग पार्ट है जो कि है रिले, जो सिस्टम को ऑन ऑफ करती है। तो काफ़ी लॉन्ग लाइफ चलने वाला टाइमर है दोस्तों।